जो जानकारी निकलकर सामने आती है वो ये आती है कि अतीक अहमद को कहते हैं तब के ही समय में कुछ लोगों ने चांद बाबा करके एक बहुत बड़ा वो हुआ करता था, बाहुबली हुआ करता था, उसके खिलाफ खड़ा किया गया, क्योंकि उसका दबदबा इतना कहते कि पुलिस वाले भी उसकी गली में जाने से, उसके इलाके में जाने से डरते थे, और उसी को काउंटर करने के लिए अतीक अहमद को उस समय थोड़ी छूट दी गई। लेकिन पुलिस वालों को उस समय नहीं पता था कि जिस अतीक अहमद को आज वो चांद बाबा के खिलाफ थोड़ा सा पुश कर रहे हैं, वो आगे आने वाले समय में उनके लिए सबसे बड़ी चुनौती साबित होने वाला है। चांद बाबा के बारे में कुछ बताइए अगर आपको।
अब देखिए, जब भी इस प्रकार का खेल सरकारें खेलेंगी या पुलिस खेलेगी तो उसका दुष्परिणाम तो होना ही है। और रणनीति या स्ट्रैटेजी जो योगी सरकार की, वो बिल्कुल सीधी नाक की सीध वाली है। जो अपराधी है उसके खिलाफ वही कार्रवाई होगी जो वो डिजर्व करता है। कार्रवाई क्या होगी? कानून के सामने उसको लाया जाएगा, उसको सजा दिलाई जाएगी।
ffreedom app से सीखकर आप हैंडबैग बनाते हैं क्या? अगर ऐसा है तो आप अपने हैंडबैग्स को एक करोड़ ffreedom app के जो ग्राहक हैं उन्हें बिना किसी खर्चे के आप उसे बेच सकते हैं।
आज से कुछ साल पहले पुलिस का मनोबल ऐसा हो गया था कि अगर पुलिस के ऊपर गोली चलाएं तो पुलिस वाले बेहतर समझते थे कि छुप जाओ और अपनी जान बचा लो या यहाँ से भाग लो।
ये पहले के रिजीम में हुआ करता था।
लेकिन आज योगी जी के समर्थन से कानून का राज स्थापित करने के आत्मविश्वास के कारण आज उत्तर प्रदेश पुलिस किसी भी मैदान को छोड़ के भागती नहीं है। अगर जैसे प्रयागराज के जो अपराधी हैं, इन्होंने जिस प्रकार सड़क पे गोली चलाई, आपने देखा कितने दुस्साहस इन्होंने किया।
बिल्कुल, तस्वीर सामने आई थी अभी।
लेकिन जब पुलिस इनको गिरफ्तार करने जाएगी तो पुलिस जानती है कि ये हमारे ऊपर गोली चला सकते हैं और उस तैयारी के साथ हम जाते हैं। और अगर कोई गोली चलाता है तो कानून के मुताबिक प्रत्युत्तर में हम भी बल प्रयोग करते हैं, गोली चलाते हैं, सामना करते हैं। तो कोई भी पुलिस टीम इस हिसाब से थाने से नहीं निकलती है कि आज इनकाउंटर में किसी को मारना है। हमारी कोशिश हमेशा होती है कि हम जीवित गिरफ्तार करें, लेकिन हमारी पुलिस कायर नहीं है। कोई हमारे ऊपर अगर गोली चलाएगा तो हम भी उसी प्रकार उसका रिस्पांस देंगे।
सर, आप तीस साल आईपीएस रहे और पुलिस की सर्विस में रहे, आपने उत्तर प्रदेश और आसपास के राज्यों के साथ टीम बनाकर काम भी किया होगा और उसके प्रमाण और साक्ष्य भी मिलते हैं आज अगर, अगर पढ़ने जाए आपके बारे में गूगल करें तो। अतीक अहमद का साम्राज्य न सिर्फ यूपी, यूपी के आसपास के राज्यों में कैसे फैला?
जो आर्थिक अपराध इनके द्वारा किए गए, जो ठेकेदारी का माफिया इनके द्वारा फैलाया गया, माइनिंग में इनके द्वारा काम किया गया, इस प्रकार इन्होंने एक ऐसा अपना गिरोह, एक तंत्र तैयार कर लिया जिसमें कि अपराध,
ffreedom app से सीखकर आप हैंडबैग बनाते हैं क्या? अगर ऐसा है तो आप अपने हैंडबैग्स को एक करोड़ ffreedom app के जो ग्राहक हैं उन्हें बिना किसी खर्चे के आप उसे बेच सकते हैं।
ठेकेदारी और आर्थिक व्यवस्थाएं, इनको सबको शामिल किया गया। अभी आप सुन रहे थे विधानसभा में जो आंकड़े प्रस्तुत किए गए, जो खनन की रेवेन्यू समाजवादी पार्टी की सरकार के समय होती थी, आज उसकी चार गुना रेवेन्यू है।
वही खनन हो रहा है, वही प्रदेश है, लेकिन चार गुना उसकी रेवेन्यू है। एक्साइज में जो रेवेन्यू हुआ करती थी वो डबल से ज़्यादा रेवेन्यू हो गई। ये पैसा कहाँ से आया, या बल्कि बड़ा सवाल, ये पैसा कहाँ जा रहा था?
तो आप कह रहे हैं माफिया और बाहुबलियों के पास ये डाइवर्ट हो रहा था
बिल्कुल, जो माइनिंग खनन का व्यापार हो रहा था उसमें पूरी तरीके से इसको माफिया के हवाले कर दिया गया था।
और उसी रेवेन्यू से ये बढ़ते चले।
एक्साइज यानी जो शराब के ऊपर या एक्साइज के और टैक्सेशन है वो इस प्रकार के ठेकेदारों के हवाले बेच दिया गया था और उसका परिणाम ये कि हज़ारों करोड़ रुपए इस प्रकार माफियाओं के पास पहुंच रहे थे, जो उनकी शक्ति थी। तो योगी जी योगी जी ने इसको नष्ट करने के लिए, कानून का राज स्थापित करने के लिए सबसे पहले इन व्यवस्थाओं को ठीक किया, जिससे जो पैसा यहाँ पहुँच रहा है वो ना पहुँचे।
india tv हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।